Welcome to my channel CHARTIST ARTIST. Market ready to boom. Welcome to my videos guys. Please read the disclaimer. Content रहेगा आज के NIFTY 50 retrace as confirm yesterday. कल बोला था कि NIFTY 50 रिट्रेस करेगा। BANKNIFTY 46 five district strong level respected 600 point की रिकवरी दी और हमने 47, अ, 250 के आजू बाजू 230, 250 का रेजिस्टेंस दिया था, वहाँ से भी वापस मार्केट ने डाउन दिया। 1000 पॉइंट का करेक्ट मूव गाइस, एक कदम आगे गिफ्ट NIFTY देखेंगे। F I D I activity, global sentiments and currencies. My view technical concept में आज रहेगा inverted hammer in 1 hour in NIFTY 50 chart. Strong levels on chart देखिए गाइस, यहाँ पे दिखा देता हूँ गाइस इन्वर्टेड हैमर कैसा होता है। आ, इसको मैं एक्चुअल में कैसा होता है ये मैं आपको टिपिकल दिखा दूंगा, ट्रेडिशनल इन्वर्टेड हैमर कैसा होता है। Sorry, F I D I activity please, एक लुक ले लीजिए गाइस। डी आई का है बाइंग जारी, वो भी हल्का सा भी कम हुआ है। एफ आई आई ने सेलिंग किया है, एफ आई आई ने पोज लिया है गाइस 2 दिन से। बट एक और एक दूसरी चीज़ दिखाऊंगा जो उससे एकदम, अ, वैसा वैसा है। अ, NIFTY 50 के इंट्राडे है, आज स्विंग भी ऐड किया है गाइस हमने। अ, आर थ्री रहेगा 403 लास्ट रेजिस्टेंस है, are to है 297, 274 और फर्स्ट और इमीडिएट सपोर्ट, अ, रेजिस्टेंस रहेगा, अ, फाइव टाइम्स टू। अगर वो टूटा तो 403 जाएगा, नहीं तो वहाँ से बा-, वापस मार्केट नीचे गिरना चालू करेगा। एस वन नाइन ट्वेंटी three support जो कल बोला था उसने सपोर्ट लिया, वो टूटता है तो 757 मेरा सेकंड लास्ट टारगेट रहेगा, और अगर स्ट्रेच किया तो 734। बिलो 734 मार्केट एक्सट्रीमली बेरिश हो जाएगा। फिर हम बड़े-बड़े लेवल देखेंगे, वो हम स्विंग में देखेंगे। स्विंग लेवल से गाइस अगर 74 वाला, अ, सपोर्ट अगर टूटता है 757, 734 वाला, तो फिर हम स्विंग ट्रेड एग्जीक्यूट कर देंगे, 2 से 3 वीक होल्ड करेंगे। टारगेट रहेगा 20,898, सेकंड टारगेट रहेगा 20,231। रेजिस्टेंस है 22,576, अगर टूटता है तो 23,350 एक लास्ट टारगेट है। इंट्राडे, अ, BANKNIFTY के लिए, अ, 46,580 सस्टेन किया मार्केट ने, हमारा कल का स्ट्रॉन्ग लेवल था। आज यहाँ से नीचे नहीं जाना चाहिए। इसके लिए चार्ट में मैं एक आपको एक इंटरेस्टिंग चीज़ दिखाऊंगा गाइस, अगर वो हो गया तो बूम बाम होने वाला है, मैं आपको दिखा दूंगा। एस टू है forty six three twenty T, अ, थ्री ट्वेंटी टू और S three support last support है 45,964। एक रेजिस्टेंस है 238 से 280 के बीच में, अगर टूटता है मार्केट बुलिश हो जाएगा। तो देखते हैं आगे। स्विंग ट्रेड वही है 46,580 के नीचे एक बार रिस्क ले सकते हैं, 45,700 तक मार्केट जा सकता है, बट चांसेस मुझे कम लग रहा है, बट फिर भी देखते हैं, हो सकता है जाना है तो चला जाएगा। रेजिस्टेंस 47,281 टूटता है मार्केट बुलिश हो जाएगा, वापस स्विंग एक्टिव हो जाएगा।
फिर ये दो टारगेट अपने 48 888। स्विंग के लिए गाइस मैं बोलूँगा आप NIFTY 50 छोड़ के BANKNIFTY में स्विंग कीजिए, इंट्राडे करना है तो NIFTY 50 कीजिए। हाँ, अगर डाउन साइड का मूव है तो NIFTY 50 कीजिए, तो BANKNIFTY मत कीजिए, और अप साइड का मूव है तो BANKNIFTY कीजिए, NIFTY मत कीजिए। ग्लोबल सेंटीमेंट्स, अगर आप आज ग्लोबल सेंटीमेंट देखोगे गाइस तो कहीं पे भी मतलब कोई एक मार्केट ऐसा नहीं है जिसमें वीकनेस है। और जब भी ये सब वेरी बुलिश और बुलिश फॉर्म में आ जाता है तभी ये डर लगना चालू हो जाता है कि मार्केट अभी बहुत बड़ा फॉल देगा या फिर सही में ये वेरी बुलिश अपना काम करेगा, क्योंकि सभी, सभी के सभी मार्केट वेरी बुलिश फॉर्म में आ गए गाइस। तो क्या बहुत बड़ा मूव आने वाला है या फिर बहुत बड़ा फॉल आने वाला है? Market is ready to boom bam. Currencies, dollar index थोड़ा वापस बढ़ गया है। यूएसडी आईएनआर, तो यूएसडी आईएनआर में एक ब-, अ, बड़ा डीप है गाइस, 82.82 आ गया है। अ, और ग्रेट ब्रिटेन पाउंड थोड़ा स्ट्रांग हो गया और, अ, euro Indian rupees euro strong हो गया। जापानीज येन इंडियन रुपीस में ज़्यादा कुछ डिफरेंस आता नहीं है, तो ठीक है, चलेगा आगे। माई व्यूज़ में रहेगा buying continue by D I I and F I I post. NIFTY 50 का कल अपना व्यू था can bounce to retest five times two is key level to be watch, मतलब कल के लिए, आज अभी 15 तारीख के लिए रहेगा की लेवल अपना five times two. BANKNIFTY at crucial support ऐसा लिखा था हमने, वीकली सपोर्ट है, बाउंस लिया गाइस। अगर सस्टेन कर गया तो बुलिश ट्रेंड वापस कंटिन्यू कर सकता है, अगर टूट गया तो हैवी बेरिश ट्रेंड आ जाएगा। टुडेज टेक्निकल कंसेप्ट में है इन्वर्टेड हैमर, वो NIFTY 50 की चार्ट पे दिखा देंगे। कल मैंने एक रेजिस्टेंस लिखा था guys H D F C bank का 1468, तो उसने रिएक्ट किया है, 1468 ब्रेक नहीं किया है, रिटेस्ट के लिए आया है। 1444 एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है अभी। अगर मार्केट गलती से 1444 पे गया और बाउंस लेता है, ब्लाइंडली कॉल ट्रेड ले सकते हैं गाइस, सीधा सीधा 1515 का टारगेट मिलेगा। ले, अ, एक पॉइंट रह गया गाइस, मैं बता देता हूँ। गिफ्ट NIFTY में लिखा था फील्ड गैप, तो बाउंस ले लिया गाइस, चल रहा है अच्छे से। लेवल्स ऑन चार्ट चलते हैं तो फिर अपने चार्ट के ऊपर गाइस, तो हम आ गए NIFTY 50 के चार्ट पर, जैसे मैंने टेप-, एक टेक्निकल कंसेप्ट में बारे, बारे में बताया गाइस। ये जो रेड कैंडल है ये भी एक इन्वर्टेड हैमर है, और आज के दिन जो बना है ये छोटा वाला, ये भी एक इन्वर्टेड हैमर है, बट उसका पावर बहुत रहता है गाइस। ये जैसा हैमर है वैसा पावर रहता है। आप ये कैंडल का पावर देख सकते हो कहाँ तक गया है, और ये छोटी कैंडल का पावर भी देख सकते हो कहाँ तक गया है। तो इन्वर्टेड हैमर जब भी बनता है गाइस, बिना डरे आप इसमें कॉल ट्रेड ले सकते हो।
डे देखता हूँ मैं आपको, डे कैंडल देख लेते हैं हम। डे के टारगेट जो मैंने अभी स्विंग में बनाए हैं वो मैंने यहाँ पे लिख दिए गाइस। स्विंग ट्रेड अगर स्टार्ट हुआ तो बहुत ज़बरदस्त पैसा बनेगा। यहाँ पे चांसेस है ये अभी थोड़े दिन होल्ड करके अगर ये नीचे की तरफ ऐसा राउंड बना दे, यहाँ से एक मिनट दिखा देता हूँ पाथ में उसका गाइस। अगर ये ऐसा जैसे आया है वैसे इधर से ऐसा ऐसा करके कुछ बना देगा ऐसा, और फिर अगर ये ब्रेक करेगा तो ही हमें कंफर्म करना है स्विंग ट्रेड एक्टिव हो गया, अदरवाइज ये मार्केट यहाँ से निकल जाने वाला है। क्योंकि रीज़न है कि ये जो अपना रेजिस्टेंस लाइन है, तो आप देखोगे उसने कितनी बार यहाँ पे रेजिस्ट किया है। मैं दिखा देता हूँ गाइस कितनी बार किया है इसने। पहले इसने यहाँ पे स्टार्ट किया, फिर वापस उसने वहाँ से लेके यहाँ पे, यहाँ पे किया, यहाँ पे किया, यहाँ पे किया, मतलब एक दो तीन चार और ये लास्ट पाँच बार है गाइस। इसके बाद अगर मार्केट यहाँ पे आया तो अभी ये रेजिस्टेंस को बिल्कुल भी रिस्पेक्ट नहीं करेगा, और मुझे लगता है जब, जब कभी ये मार्केट ये इवनिंग स्टार ब्रेक करेगा, ये एक लास्ट रेजिस्टेंस है, मैं दिखा देता हूँ गाइस, लास्ट रेजिस्टेंस एग्जैक्ट रहेगा अपना ट्वेंटी टू फाइव थर्टी। अगर ये रेजिस्टेंस मार्केट ने आगे वाले दिनों में अगर ब्रेक किया तो मार्केट बहुत तेज़ी से ऊपर जाएगा और ट्वेंटी थ्री थ्री फिफ्टी का अपना टारगेट टच कर देगा। अगर ये कल का सपोर्ट सस्टेन नहीं करता, ये सपोर्ट था गाइस जो मैंने दिया हुआ था आपको नाइन हंड्रेड के आजू बाजू, nine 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 forty, nine fifteen, वो मैंने अभी नाइन ट्वेंटी किया है। अ, अभी ये टूटेगा तो अपना एक सेवन सेवेंटी फाइव का एक टारगेट है, डाउन साइड वो मिल सकता है। और अगर ये सेवन फिफ्टी सेवन के नीचे सेवन थर्टी फोर ब्रेक करता है तो सीधा सीधा twenty nine eighty eight ninety eight और उसके बाद एट नाइन्टी एट के बाद रिट्रेसमेंट लेने के बाद वापस तोड़ेगा तो ट्वेंटी टू थर्टी वन, मतलब तीन चार वीक का अगर ट्रेड ले लिया, होल्ड कर लिया तो अच्छे खासे पैसे बन सकते हैं गाइस। और अगर ये ऊपर गया तो ऊपर जाने के बाद इतने बड़े मूव नहीं आएंगे, तेईस, तेईस तीन सौ पचास, वहाँ से जाने के बाद एक बार रिटेस्ट करने के लिए ये चैनल को वापस आएगा और उसके बाद अगर ब्रेक करेगा तो फिर ये बड़े मूव आएंगे फिफ्टी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के, बट तब तक वेट करना है गाइस। अब चलते हैं अपने BANKNIFTY में। जस्ट अ मोमेंट गाइस, इसके लिए मैं एक चीज़ दिखाने वाला हूँ आपको। If market open forty six nine eighty one to nine seventy nine, अगर ये मार्केट यहाँ पे होता है, ओपन होता है नाइन एटी वन से nine sixty one, nine seventy nine, तो market turn to extreme bullish, मतलब फिर इतना BANKNIFTY बहुत ज़्यादा बुलिश हो जाएगा। अ, इसके लिए मैं दिखा रहा हूँ, क्यों ये बता रहा हूँ मैं आपको, डे में जाते हैं अभी।
हाँ ये जो मैंने डॉट डॉट लाइन लिखी है forty six nine eighty one का, अगर मार्केट गलती से यहाँ ओपन होता है और मार्केट नीचे आएगा पहले, और ये जो एक डोजी बनाया है और इसका जो ये बॉडी है, अगर बॉडी पे पाँव रख के वापस वो जंप करेगा तो सीधा सीधा वो 281 का लेवल तोड़ेगा और उसके बाद forty seven nine one six तक भी आ सकता है। 48,000 देखने के चांसेस है गाइस कल। अगर यहाँ से 1100-1200 पॉइंट का कैंडल, बड़ा कैंडल बनेगा। ये जो अपना ये बाजू में कैंडल है, ये कैंडल का कॉपी समझ लीजिए, ये जितना कैंडल है उतना ही कैंडल बाजू में आएगा। अगर देखते हैं कितना है ये कैंडल, सॉरी जस्ट मिनट, हाँ तो अरे यार चलो एक दूसरे तरीके से देख लेते हैं। तो आप मोटा मोटा सपोर्ट समझ लीजिए, यही अपना टारगेट एग्जैक्ट मिल जाएगा गाइस, forty seven nine one six exact अपना टारगेट ही मिल जाएगा। तो देखते हैं क्या करता है कल मार्केट, इसलिए मैंने बोला है मार्केट रेडी टू बूम। अगर गया तो 1 2 3 4 5, ये जो 5 रेड कैंडल है उसको पूरी 5 कैंडल को कवर करेगा, तो बुलिश होना अपने लिए ज़्यादा अच्छा है। बेरिश हुआ तो स्लो एंड स्लो जा सकता है क्योंकि ऑलरेडी इसने इतना कवर कर लिया है, तो 322 जाते जाते दम तोड़ देगा और फिर वापस मार्केट थम सकता है। या तो ज़्यादा से ज़्यादा गया तो 964, उससे ज़्यादा नीचे नहीं जा सकता। बट ये ऊपर गया तो बड़ा पैसा बन सकता है गाइस, तो हम यही एक्सपेक्ट करेंगे ऊपर खुले, नीचे आए और फिर बाउंस ले, जिससे अपने को कंफर्मेशन मिल जाए और forty seven nine one six का टारगेट मिल जाए। एक घंटे में एक बार देख लेते हैं गाइस, एक दो दिन होल्ड कर सकता है मार्केट, बट अगर जब भी मूव देगा गाइस, अभी अब एक या दो दिन में जब भी होल्ड करोगे पूरा ट्रेंड कैप्चर करने का ट्राई करो, बहुत बड़ा मूव आने वाला है, तो उसके लिए वेट करते हैं क्योंकि H D F C bank boom करेगा, उसकी तैयारी हो गई है ऑलमोस्ट। या तो वो गिर जाएगा, अगर यहाँ से गिरा तो बिल्कुल गिर जाएगा, तो 1275 एक जो है अपना सपोर्ट वहाँ तक चला जाएगा। और यहाँ से अगर ये उठ गया bank H D F C bank, तो वो वापस अपने 1515 का लेवल, फिर 1555 और फिर 1650। मैं दिखा देता हूँ H D F C bank, just a moment. ये देखिए गाइस, ये उसने ऑलरेडी लेवल बना दिया है। ये 1468 जो मैंने रेजिस्टेंस बताया हुआ था गाइस, परफेक्टली फाइन उसने रेजिस्ट किया है मार्केट को। मार्केट एक सपोर्ट ट्रेंड लाइन है ये ग्रीन कलर का, उसके अंदर बच चल रहा है। अभी अगर मार्केट ये जो लास्ट रेजिस्टेंस के ऊपर निकल जाता है वन फोर फाइव सेवन के ऊपर निकल जाएगा। और यहाँ से जैसे निकलेगा शायद बहुत बड़ा गैप अप भी ले ले और फिफ्टीन फिफ्टीन का पहला टारगेट रहेगा और फिफ्टीन फिफ्टी नाइन का सेकंड टारगेट रहेगा। ये ट्रेड मैंने बना के रखा है गाइस, ये मेरा ट्रेड ऑन है, मैंने वन फोर टू सेवन से बाई किया हुआ है और मैं अभी भी होल्ड कर रहा हूँ। देखते हैं कल क्या करता है मार्केट। अगर नीचे गिरा तो छोड़ देंगे और अगर ऊपर रहा तो हम पूरे दोनों लेवल तक ट्राई करेंगे। वन फाइव वन फाइव तक तो बुक नहीं करना है, उसके बाद सोचेंगे कि वन फाइव फाइव नाइन तक जाए और उसके बाद अगर वो वन फाइव फाइव नाइन पे अगर उसने सपोर्ट ब्रेक ले लिया तो, तो फिर ये पूरा गैप फिल करेगा गाइस। वन सिक्स थ्री सेवन जहाँ से गैप लिया है वहाँ तक वन सिक्स थ्री थ्री तक जा सकता है। तो ये तीन बड़े टारगेट है, रिस्क है बट इश्क है गाइस। तो आज के वीडियोस में इतना ही था गाइस, थैंक यू, धन्यवाद।